नमस्कार दोस्तों, अगर आप CSC VLE हैं तो आज की इस वीडियो में हम आपको labour card बनाना सिखाने वाले हैं। बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होगा कि labour card के क्या बेनिफिट हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि सरकार की नई नई योजनाएं आती हैं, उनमें से एक योजना है जिसका नाम है labour card. और labour card लेबर्स के लिए बनाई जा रही हैं, जो असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोग हैं उनके लिए labour card बनाए जाते हैं। labour card बनाने के बाद सबसे पहला लाभ होता है कि दुर्घटना बीमा हो जाता है labour card बनते ही। अब उस दुर्घटना बीमा के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें आती हैं। पहली चीज़, अगर किसी भी labour card धारक की मृत्यु हो जाती है, जो सामान्य मृत्यु होती है, तो उस केस में सरकार की तरफ से तीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं। और किसी का कोई भी बॉडी पार्ट डैमेज हो जाता है तो सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये सरकार की तरफ से दिए जाती हैं। अगर पूरी बॉडी का कोई ऐसा पार्ट डैमेज हो जाता है जिससे वो काम नहीं कर सकता तो पचहत्तर हज़ार रुपये सरकार की तरफ से दिए जाती हैं। और आपको बताना चाहूँगा, इसमें बहुत सारी चीज़ें और दी जाती हैं, जैसे कि कभी भी उसके फैमिली मेम्बर या वो खुद हॉस्पिटल में पाँच दिन तक एडमिट रहता है तो पाँच हज़ार रुपये की सहायता राशि सरकार की तरफ से दी जाती है। इसके अलावा उसके बच्चे अगर पढ़ाई करते हैं तो उसमें भी सरकार सहायता करती है। इसके अंतर्गत बहुत सारी योजनाएं सरकार की तरफ से चलाई जाती हैं, जिसमें एक हज़ार रुपये प्रति महीने तक भी मिलता है। लेकिन इन सभी योजनाओं का लाभ लेने के लिए सबसे पहला जो स्टेप होता है labour card बनवाना होता है। तो अगर आप सीएससी चलाते हैं तो आप अपने आसपास के लोगों के जो कि असंगठित क्षेत्र में काम कर रहे हैं उनका labour card बना सकते हैं और उसके बाद उनको इन योजनाओं का लाभ दिलवा सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि किस तरीके से सीएससी सेंटर वाले अपनी सीएससी आईडी से labour card बना सकते हैं।
तो सबसे पहले आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना है। यहाँ पे आपको digital Seva dot C S C dot G O V dot in open करना है और डिजिटल सेवा पे जाके आपको अपनी सी एस सी I D और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना है। चलिए मैं लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ये सी एस सी का पेज आ जाएगा। सर्विस में जाना है, जो कि सर्विस का ऑप्शन आपको साइड में दिख रहा है, तो सर्विस पे क्लिक करना है और सर्च में जाके आपको labour card सर्च करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे labour card डालता हूँ और उसके बाद labour card रजिस्ट्रेशन नाम से ये ऑप्शन आता है और देख सकते हैं क्लिक here पे हमें क्लिक करना होगा और उसके बाद ये मेन वेबसाइट ओपन होके आ जाएगी। नीचे सीएससी लॉगिन करें पर क्लिक करना होगा, तो मैं उस पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको ये वेबसाइट दिखेगी, श्रमिक पंजीयन नाम से ऑप्शन दिखेगा, जो कि पहला वाला ऑप्शन होगा, उसी पे हमें क्लिक करना होगा। तो हम पंजीकरण कर रहे हैं श्रमिक का, तो श्रमिक पंजीकरण पर क्लिक किया हमने। उसके बाद मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना होगा और उसके बाद ओटीपी भेजें पे हमें क्लिक करना होगा।
और उसके बाद मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा जिसका आप बना रहे हैं उसका ही नंबर डालना है। वो ओटीपी यहाँ पर दर्ज करना होगा और प्रमाणित करें पे आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं ओटीपी डाल देता हूँ और प्रमाणित करें पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे ओटीपी हमें मिल चुका है और उस ओटीपी को हम डाल के वेरीफाई कर देते हैं, यानी कि प्रमाणित कर देते हैं। तो जैसे ही हम ओटीपी डालेंगे, ओटीपी डालने के बाद हमारे सामने नेक्स्ट विंडो ओपन हो जाएगी। तो सही सही ओटीपी डालिए। उसके बाद आपको यहाँ पे मंडल चुनना होगा कि आप कौन से मंडल से हो। तो मैं यहाँ पे अपना आगरा चुन लेता हूँ और उसके बाद आपको श्रमिक का आधार नंबर डालना होगा। तो यहाँ पे आधार नंबर डालना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं श्रमिक का नाम डालना है और यहाँ पे श्रमिक का नाम, पिता का नाम, और आप हिंदी में डालोगे, सॉरी आप इंग्लिश में डालोगे और हिंदी में अपने आप साइड में लिख के आ जाएगा। जैसे मैंने ये Rohit Sharma डाला और उधर Rohit Sharma हिंदी में लिख के आ गया है। ऐसे ही आपको पिता का नाम डालना है, उसके बाद लिंग सेलेक्ट करना है, जन्म तिथि डालनी है और आयु कितनी है वो डालनी है। उसके बाद ये टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना है दोनों को और आपको नीचे आधार सत्यापन पर क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं ये सभी डिटेल सबमिट कर देता हूँ और आधार सत्यापन पर क्लिक कर देता हूँ। मैंने डिटेल सभी भर दी हैं। अब मैं सबसे नीचे आऊँगा और आधार सत्यापन पर क्लिक कर दूँगा। उसके बाद हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। ये भाग फर्स्ट है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे हमें कुछ बेसिक डिटेल डालनी होंगी और वो मैं आपको भर के बताता चलता हूँ कौन-कौन सी डिटेल हैं जो हमें भरनी होंगी। यहाँ पे जिन पर रेड टिक हैं वही डिटेल आपको भरनी होंगी, बाकी की नहीं भरनी। जैसे यहाँ पे माता का नाम डालना है, इसके अलावा आपको अपना कार्य का प्रकार चुनना है कि किस प्रकार का आप कार्य करती हैं। उसके बाद आपको वैवाहिक स्थिति में, आप विवाहित हैं तो विवाहित सेलेक्ट कर सकती हैं। जाति डालनी होगी, सामान्य जाति के हैं या किसी और जाति के वो। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर वगैरह डालना होगा। नीचे आपको अपना एड्रेस पूरा देना होगा, यानी कि अपना पता डालना होगा, जिसमें आपका स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक, तहसील और कौन सा गांव है उसका नाम, वहाँ का पिन कोड क्या है, पोस्ट ऑफिस क्या है, वो सारी चीज़ें डालनी होंगी। और अगर आपका पता सेम है जहाँ पर करेंटली रह रहे हो तो उसको टिक कर सकते हैं। आपने कितना काम किया है एक साल में वो डालना होगा। उसके बाद आप कितने साल के लिए बनाना चाहते हैं वो, और उसके बाद नॉमिनी की डिटेल डालनी पड़ेगी जो भी आप नॉमिनी बनाना चाहते हैं। और यहाँ पे बैंक अकाउंट डालना पड़ेगा, बैंक डिटेल डालनी होगी, जैसे खाता संख्या, आईएफएससी कोड, बैंक का नाम, बैंक की शाखा का नाम, बैंक खाते का प्रकार, कौन सा खाता है, सेविंग है या करेंट अकाउंट, ये सारी डिटेल आपको डालनी होगी। जिन पर रेड टिक है वही डालनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ फ़ोटो और डॉक्यूमेंट अपलोड करनी है। जैसे सबसे पहले श्रमिक को अपना फ़ोटो डालना है और यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड करना है और तीसरे में बैंक की पासबुक अपलोड करनी है और घोषणा पत्र अपलोड करना है फोर्थ में। घोषणा पत्र को आप डाउनलोड कर सकते हैं, ये अपलोड करने के सामने डाउनलोड का ऑप्शन दिया है तो वहीं से आपको इसे डाउनलोड करना होगा। तो मैं एक बार इसे डाउनलोड करके भी दिखाऊंगा। उसके बाद भाग टू आएगा और भाग टू में आपको अपने परिवार की जानकारी देनी होगी, यानी कि परिवार के मेंबर ऐड करने होंगे। उनका अगर रजिस्टर है वो इस योजना में तो उनका रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दीजिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। आप बाकी डिटेल दे दीजिए जो आपके पास डिटेल है, जैसे सदस्य का नाम वगैरह, सदस्य का नाम हिंदी में अपने आप आ जाएगा, उनका आधार कार्ड नंबर, लिंग, जन्म तिथि वगैरह, ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे मैं डॉक्यूमेंट सभी अपलोड कर देता हूँ, तो आप भी अपलोड कर दीजिए। यह घोषणा पत्र मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसे डाउनलोड कर लेना और प्रिंट आउट निकाल के इसे भर देना। इसमें श्रमिक का नाम होगा, उसका गांव का एड्रेस वगैरह सारी चीज़ें होंगी और नीचे उसके सिग्नेचर होंगे। उसका आपको फ़ोटो क्लिक करके या स्कैन करके आपको ये अपलोड करना होगा। तो ये सभी डिटेल इसकी भर दीजिए, मोबाइल नंबर वगैरह डाल के यहाँ पे स्वघोषित प्रमाण पत्र अपलोड करें में इसी को आपको अपलोड करना होगा भरने के बाद। तो यहाँ पे सभी चीज़ें आपको सही सही भरनी होगी। मैं भी फटाफट से सभी चीज़ें भर देता हूँ जो मैंने बना के रखी हैं, जो फ़ोटो वगैरह सारी चीज़ें मैंने लेके रखी हैं। और आप यहाँ पे बैंक की पासबुक अपलोड कर दीजिए और जो घोषणा पत्र हमने अभी दिखाया था वो भी मैंने भर लिया है और स्कैन करके मैंने यहाँ पे सेव कर लिया है, तो वो भी मैं यहाँ से अपलोड कर देता हूँ। तो मैं सभी चीज़ें सही सही भर रहा हूँ, सेम आपको भी सही सही भरनी है, जिससे आपको कोई इशू ना हो और आपका ये एप्लीकेशन रिजेक्ट ना हो, आप जिसका भी बना रहे हो उसका रिजेक्ट ना हो। तो आप देख सकते हैं साइज़ आपको 100 के बी के अंदर ही रखना है, 100 के बी से ज़्यादा नहीं रखना। मैंने सभी चीज़ें डाल दी हैं। अब पंजीकरण करें, पंजीयन करें, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप सीधा नेक्स्ट पेज पर ट्रांसफ़र कर दिए जाओगे। तो बस यही बेसिक स्टेप आपको लेनी है। और जैसे ही आप नेक्स्ट पेज पे जाओगे तो आपके सामने कुछ ऐसा दिखाएगा। तो यहाँ पे आपकी पंजीयन संख्या दिखाई जाएगी श्रमिक की, उसे सेव कर लीजिए और सर्च पेमेंट पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे एक साल के लिए ये फ्री रहता है, तो एक साल के लिए आप बना रहे हो तो फ्री रहेगा, एक से ज़्यादा के लिए बना रहे हो तो आपको पैसे देने पड़ेंगे। हर साल ये रिन्यू होता है, जैसा कि आपको पता होगा। पे फीस पे आपको क्लिक करना होगा और जीरो भुगतान दिखा रहा है क्योंकि एक साल के लिए बना रहे हैं। और आपके सीएससी वॉलेट में पैसा होना ज़रूरी है, भले ही फीस जीरो है लेकिन आपके पैसे होना ज़रूरी है। मेरे में पैसे नहीं है तो इसलिए आगे प्रोसेस नहीं हो रहा, बस आपको पे करना है और आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा।
तो दोस्तों अभी आपने देख लिया कि किस तरीके से labour card बनाते हैं और इसी तरीके से आप भी अपनी सीएससी आईडी से लोगों के labour card बना सकते हैं। एक साल के लिए labour card फ्री रहता है। तो ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को कैसी लगी comment करके ज़रूर बताइए। ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा देना, जिससे आपको CSC VLE से जुड़ी हुई जानकारी लगातार मिलती रहे। धन्यवाद आज की ये वीडियो देखने के लिए।